हेलो मेरे प्यारे सिस्टर, आज के इस वीडियो के माध्यम से आपका भाई मैं हूं चंदन फिर से प्रेजेंट हो चुका हूं। मेरे प्यारे सिस्टर, इस वीडियो में बहुत ही इम्पोर्टेंट जानकारी आप लोगों को देना था, वही बताने के लिए आया हूं कि अगर बिहार स्वास्थ्य विभाग के अंतर्गत ANM 8853 वाले कैंडिडेट आपने जिला में ज्वाइनिंग कर लिया, पोस्टिंग भी कर लिए, बहुत जगह ड्यूटी भी स्टार्ट हो चुका है और बहुत ऐसे ज़िले हैं जहां पर पोस्टिंग होना अभी भी बाकी है, तो सारे कैंडिडेट एक साथ इस वीडियो को सुन लीजिए, देख लीजिए और जल्दी से जल्दी सारे सिस्टर के बीच शेयर कर दीजिए, क्योंकि एक दूसरे के हेल्प करने से आपका भी हेल्प मिलता रहेगा। सबको शेयर करिएगा, ये मेरा प्रॉमिस है आप लोगों को ऊपर, सबको शेयर करना होगा। ये गलती कभी नहीं करना। अब ये किस गलती की मैं बात कर रहा हूँ वो आप लोग भी देखोगे तो आश्चर्य हो जाओगे, इसलिए मैं आपको इस वीडियो में बता दे रहा हूँ। अगर आप लोग ये गलती करोगे तो आपके हाथ से चल जाएंगे नौकरी, ये बात भी समझ लीजिए। अब हाथ से जब नौकरी चल जाएंगे तो ये मत बताइएगा कि चंदन भैया आपने तो पहले बताया ही नहीं, इसलिए हम आपको बता दे रहे हैं और डिटेल्स में ऑफिशियल जानकारी बताते हैं ऑफिशियल नोटिस पर चल के। तो चलिए वीडियो को हम लोग आगे बढ़ाते हैं। और फिर से मेरे प्यारे सिस्टर, हम उसी नोटिस पर आ चुके हैं जिस नोटिस के बारे में पहले भी जानकारी दिए थे और आज भी उसी नोटिस को हम लोग देखेंगे। विदाउट नोटिस कुछ होता नहीं है। यहाँ पे बता दूं, स्टेट हेल्थ सोसाइटी बिहार के तरफ से एक नोटिस जारी कर दिया गया है और ये जो नोटिस है आप लोग वेबसाइट पर से डाउनलोड कर लीजिएगा और खुद ब खुद एक एक लाइन पढ़ लीजिएगा, क्योंकि human resource cell human resource manual जारी किया गया है, रूल्स एंड रेगुलेशन 2021, जो कि रूल्स एंड रेगुलेशन आप लोगों के लिए बनाया गया है। इसी रूल्स एंड रेगुलेशन में सारा चीज़ देखेंगे और इसी नोटिस को हम लोग आगे बढ़ाते चलेंगे और आपके लिए जो ज़रूरी है इसमें वो चीज़ हम आपको दिखा देते हैं। इस नोटिस में मेरे प्यारे सिस्टर सारा चीज़ लिखा हुआ है, छुट्टी कैसे लेंगे, सैलरी कैसे बढ़ेगा, प्रमोशन कैसे होता है, परमानेंट कैसे होता है, क्या होगा, पूरा डिटेल्स जानकारी आप लोग खुद ब खुद भी पढ़ सकते हो। इसी में जो जानकारी आपको हमें दिखाना है इम्पोर्टेंट, वो जानकारी पर लेकर के चलते हैं। तो आप लोग आ जाइएगा सीरियल नंबर 9 पर, ठीक है। ये सीरियल नंबर 9 पर आगे इसी नोटिस में, और यहाँ पर हम लोग देखेंगे आ, पेज नंबर 13 पर, पेज नंबर 13 पर सीरियल नंबर 9, ये पॉइंट को देखेंगे। ये पॉइंट क्या कह रहा है, probation of employee on initial appointment, यानी कि जब आप लोग शुरुआत में ज्वाइनिंग करते हैं, योगदान लेते हैं, तो आपका जो कुछ प्रमोशन होता है, प्रमोशन होता है, ठीक है, या आप ये जो प्रोबेशन होता है, ये प्रोबेशन का कुछ टाइमिंग होता है। इसका मतलब क्या हुआ, अगर आप 11 महीनों के लिए ज्वाइनिंग करते हैं, शुरुआत में आपने तो 11 महीने के लिए ज्वाइनिंग किया, ठीक है, अब इस 11 महीने के जब शुरुआत में ज्वाइनिंग करेंगे तो आपका 3 महीने का प्रोबेशन पीरियड होगा। अब ये 3 महीने का प्रोबेशन पीरियड क्या होता है, प्रोबेशन पीरियड का मतलब ये हुआ कि आपके 3 महीने तक आपके सारे डॉक्यूमेंट का चेक होगा, आपका डॉक्यूमेंट चेक होगा, जो आपने डॉक्यूमेंट जमा किया है, आपने जो कैरेक्टर सर्टिफिकेट जमा किया है, सारा चीज़ आपका अंदर अंदर चेक होगा। वो डिपार्टमेंट का काम होता है चेक करने का। और इसी ड्यूरिंग आपका वर्क भी देखा जाएगा कि आप काम अच्छे से कर रहे हो कि नहीं, आपका वर्क ठीक है कि नहीं, आप टाइम पर ड्यूटी आते हो कि नहीं, टाइम पर जाते हो कि नहीं, यानी कि हर चीज़ इस तीन महीने में देखा जाएगा। यानी अगर एक लाइन में बात करिएगा तो अग्नि परीक्षा का नाम आपने सुना है ना, तो ये तीन महीना प्रोबेशन पीरियड होगा जो कि आपकी अग्नि परीक्षा होंगे। तो दोस्तों ये ग्यारह महीने की नौकरी है, तो आपको तीन महीने का प्रोबेशन पीरियड यहाँ पे रखा गया। अब जो परमानेंट होते हैं वो परमानेंट का अलग-अलग रूल होता है, किसी किसी में दो साल का होता है, किसी किसी में तीन साल का होता है, ठीक है। लेकिन आप लोग कॉन्ट्रेक्चुअल जॉब हो, शुरुआत का ग्यारह महीने का आप लोग का नौकरी है, तो आपका अग्नि परीक्षा तीन महीने का है। इस तीन महीने के अंतर्गत अगर मेरे से पूछोगे तो मैं कहूँगा छुट्टी बहुत कम लीजिएगा, ठीक है। छुट्टी मत लीजिएगा ज़्यादा, बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी हो तभी जा कर के छुट्टी लीजिएगा। अगर ज़रूरी नहीं हो तो कोशिश करिएगा कि ये तीन महीना छुट्टी नहीं ले, क्योंकि इसमें सारा चीज़ लिखा हुआ है, ठीक है। अब इसमें यह भी लिखा हुआ है, हम आपको पढ़ के दिखाते हैं। An employee who has satisfactorily completed his her probation shall be eligible to continue in service in term of the service condition stipulated in contractual employees service agreement. यानी कि अगर आप इस तीन महीना के अंतर्गत अच्छा से वर्क करते हो, आपका वर्क सेटिस्फैक्टरी रहता है, तो आपको आगे कार्य करने के मौका दिया जाएगा। अगर इस तीन महीना के अंदर आप लोग गलत करते हो तो आपकी नौकरी वहाँ से हटा दिए जाएंगे। तो दोस्तों ये तीन महीना के अंदर मेरे प्यारे सिस्टर अच्छी तरीके से जॉब करिएगा। टी ओ आर आपको बताए थे, ये टी ओ आर क्या होता है, इस टी ओ आर में आपका वर्क के बारे में बताया गया है और उस वर्क वाला वीडियो देख लीजिएगा। टी ओ आर का हम नोटिफिकेशन डाले हैं वीडियो बना करके, उस टी ओ आर में जो जो लिखा हुआ है उसके अनुसार आप लोग वर्क करते रहिएगा, आपका जो सीनियर कहेंगे उस अनुसार से करते रहिएगा, ठीक है। खास करके ये तीन महीना, इसी तीन महीना में आपका सब कुछ देखा जाएगा। अब ये ग्यारह महीना का जो आप लोग टाइम है तो इसमें कन्फ्यूजन मत होइएगा, ठीक है। शुरुआत का ग्यारह महीना हुआ, जब अगले साल होगा तो फिर आपको ग्यारह महीना के लिए बढ़ा दिया जाएगा, फिर अगले साल होगा फिर बढ़ा दिया जाएगा, फिर अगले साल होगा फिर बढ़ा दिया जाएगा। इस तरह से करते करते साठ साल तक आप लोग को नौकरी यहाँ पर होंगे, ठीक है, साठ साल तक। इसलिए आप लोग घबराइए नहीं, ये रूल है सरकार का, साठ साल तक आप लोग रहेंगे, बशर्ते आप लोग अच्छी तरीके से काम करेंगे। तो प्रोबेशन टाइमिंग समझ गए, प्रोबेशन अवधि क्या होता है ये भी समझ गए, और इसका स्क्रीनशॉट लेकर के आप लोग भी खुद से पढ़ना चाहते हो तो स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ठीक है। और इसको ये पूरा लिखा हुआ है, इस पॉइंट में आप लोग पढ़ लीजिएगा, स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ठीक है। हमने आपको समझा दिया। चलिए वीडियो को समाप्त करते हैं। आप सबको शेयर कर दीजिए, सबको ये प्रोबेशन टाइमिंग बता दीजिए, फ़ोन करके बता दीजिए, मैसेज करके बता दीजिए, वीडियो शेयर कर दीजिए, जिससे कि सारे सिस्टर अच्छे तरीके से काम करेंगे, किसी की नौकरी हाथ से नहीं जाएंगे, ठीक है। चलिए वीडियो को समाप्त करते हैं। Thank you.
ये भी कुछ आप लोग देख लीजिए, फिर वीडियो को समाप्त कर देंगे। आपका रिटायरमेंट का, ठीक है, रिटायरमेंट का भी इसमें रूल लिखा हुआ है, the contractual employ excluding medical doctor will be cease to be employ upon attending sixty sixty five year age. The doctor will be however cease to be employ on attending sixty six sixty seven year. यानी कि जो यहाँ पर कंट्रेक्चुअल एम्प्लॉय हो वो यहाँ पर साठ साल के लिए या फिर विशेष स्थिति में पैंसठ साल तक नौकरी कर सकते हैं, ठीक है। वही डॉक्टर को भी इसमें इंक्लूडिंग किया गया है, डॉक्टर भी साठ साल के लिए ही करेंगे। अगर विशेष स्थिति होगा तो लोग को छः सा, सात साल का और छूट दे करके सड़सठ साल तक किए जाएंगे। तो यहाँ पर भी नोटिस में लिखा हुआ है आप लोग के लिए साठ साल तक आप लोग को नौकरी होंगे, ये चीज़ आप लोग देख लिए, है ना। तो यहाँ भी आप लोग को दिखाना था, तो आपने पूरा देख लिया। नोटिफिकेशन को फिर से मैं टेलीग्राम ग्रुप में डाल देता हूँ, आप लोग पढ़ लीजिएगा। इसमें सारा चीज़ लिखा हुआ है, अ, हर पॉइंट लिखा हुआ है। अब कितना एक एक करके समझाता रहूँ, जो जो इंपॉर्टेंट है उस पर मैं वीडियो डाल देता हूँ, और इसमें भी जो इंपॉर्टेंट होगा वो मैं वीडियो डाल दूँगा, ठीक है। आप लोग परेशान मत होइएगा। चलिए वीडियो को शेयर करिए, सबको बताइए, सारा चीज़ बताइए इसमें, और जो इम्पोर्टेंट होगा मैं देख रहा हूँ इस नोटिफिकेशन में आपको वीडियो डाल दूँगा। चलिए वीडियो को आप समाप्त कर देते हैं क्या। Thank you.